हेलो दोस्तो 3D Max Basic Tools का ये second video है जिसमें मैं आपको बच्यों ही tools clear करूँगा जो basic tools अभी तक बच गए हो उन्हें मैं इस tutorial में clear करूँगा second part में अभी हम files को save कैसे करना है ये इन चीजों को पहले clear करते हैं यह हमने एक box बनाया sphere लिया यहां से cone लिया और यहां से टोरस भी ले लेते हैं यह चीजे हमने और यहां default यह चीजे हम पहले clear कर लेते हैं यह चीजे हमने बना लिया अभी हमें यह देखना है कि यह file को save कैसे करना है यहां से save edge है यहां से save edge हो गया save copy edge save selected save selected आपकी important होता है so file save कैसे करना है यह तो normally सभी लोग जानते है save edge पे जाके save करना है यहां direct click करेंगे save edge पे तो भी जहां अपने link देकर वहां पर आप file को save कर सकते हैं तो archive बना लीजिए save edge कर लीजिए save selected काफी important होता है वो हमें जब किसी और file में कोई और scene है हमारा उसके अंदर यहां से जैसे यह box को import करके ले जाना है तो वहां पर यह save selected अभी तक यह off आ रहा था भी अचाना कि इसको select करते ही on आ गया यह save selected करके हम किसी भी object को single object को एक scene के अंदर से हम save selected सिर्फ उसी object को save कर सकते हैं import के अंदर आप किसी भी file को import कर सकते हो merge के थूँ आप किसी vh file से single object को आप merge कर सकते हो इस scene में अपने scene में यहां से export हो गया export में जाकर आप export selected किसी भी single object को आप उसी तरह select करके और export कर सकते हो यहां से clear direct export कर सकते हो पूरे scene को आप scene को fbx में किसी भी upper version में max के upper version में scene को ले जाना है जो भी आप model बना रखे उसको fbx हो गया obj होता है obj fbx obj इनके थुरू आप export कर सकते हो अपने किसी भी object को तो यह होता है इनके यह खासियत है export वगएरा कि आप cad में भी ai वगएरा बना सकते हैं ai के थुरू cat में ले जा सकते हैं अपनी file को direct cat के लिए dwg वगएरा format export होता है तो यह export अपना export का तुरू ऐसा हम किसी भी other file में export कर सकते हैं यहां से full scene code set कर सकते हैं new कर सकते हैं यह सारी चीज़े होती है यह edit हो गया edit के अंदर आपको move rotate scale वही जो आपको direct यहां पर आता है इसी को यहां पर बताया गया है कि हाँ यह shortcut है उसका जो मैंने लाश्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि w से move, rotate, e, scale, r से यह सब होती है तो यह सब चीज़े हैं जो कि right click करने पर भी इदर आपको so कर जाता है यह tools है basic tools है array, mirror यह चीज़े जो है इसमें tools आप tool में चले जाओ इतनी सारी tools है इनका use यहां से बहुत कम होता है group है, group का use होता है इन सभी object को अगर आप group करना है तो यहां से आप tool को group कर दो यह सारा object हमारा group होगे हो चुका है और ungroup करना है तो यहां से ungroup कर दो फिर से अलग-अलग यह ungroup होगे हैं अब हमने इसे group कर लिया अब ये group है, बट इससे direct ungroup नहीं करना है, मैं जब कुछ भी इसमें change करके और फिर से group करना है, तो मैं वहाँ से open कर लूँगा, open करने पर यह आप एक box जैसा line देख रहे हैं, जिसके अंदर ये सारे object है, अब किसी में आपको single में कुछ change करना है, इसको ऐसे कुछ change कर देना है, कुछ भी shape में change करना है, ये box को इसको चैण्ज कर देना है, ये लेकिन group को आपको नहीं चेहरेना है, लेकि ये group तो रहे ही, तो आप group open के बाद ये close कर दो, तो फिर से आपको ये सारा कुछ group रहता है, तो ये सारी चीज़े हैं इसकी वीऊ में बहुत सारी टूल्स होती हैं सो कबब कि इसमें सिर्फ ए एक समेक्स सॉफटवेर है इसके अंदर सिर्फ मॉडलिंग या टेक्ष्रिंग सिंगल नहीं होता है, इस पर एक मोवी भी बनती है, बहुत सारे है। सॉफटवेर के इसमें रिगिंग होती है। एक animation का part क्या होता है, मैं आपको यह पहले बता दू, एक होता है modeling, first आता है modeling, जब हम कोई model, कुछ भी create करते है model, second होता है texturing, उस पे texture लगाना या setting करना, third होता है lighting, जब आपका modeling texturing करके scene के late होगा, तो उस पे आप light का setup लगाते हो, lighting के पास होता है, अगर आप का character है, animation dynamics, यह चीजे, यह 6 बार्ट में अलग-अलग बटे हुए, modeling, texturing, lighting, setting, rigging, animation, यह सब चीजे है, तो इसमें आपको बहुत सारे tools है, यह सारे tools जरूर नहीं है कि आपको use हो, अगर जैसे मैं आपको बताऊंगा, तो मैं सिर्फ modeling, texturing और lighting बताऊंगा, जो कि architecture field में use होता है, या आप future में एक character modeling या interior, exterior वगरा के लिए, आप modeler बन सकते हो, texturing artist बन सकते हो, lighting artist बन सकते हो, तो मैं इनकी tools बताऊंगा, rigor, animator, जो animations वगरा बनाते हैं, animation movies वगरा में, तो उनके लिए उनका tools अलग होता है, उस होता इसी में, यह सारे tools, अब जैसे animation में चलेगा, यह animation, यह tools ज या IK solved, यहां तक कि last time मैंने, last video में आपको select link, यह सब जो बताया था, यह rigor वगरों का use का होता है, तो modelers को इससे कुछ लेना देना नहीं होता है, यह इसी तरह animation है, graphics है, यह modify है, तो ESI अभी hair and fur है, यह hair and fur वगरा है, यह dynamics का artist का का काम होता है, कि कोई एक character model है, तो उसके अंदर उसके fur वगरा कैसे निकालने है, hair को कैसे, कैसा style देना है, यह सारे काम होते है, यह dynamic style का काम होता है, तो यह चीज़े है, rendering होगा है, rendering के अंदर यह view image, view image हमारे काम कीशी होती है, इसे modelers काफी ज्यादा use करते है, view image के अंदर जाना है आपको, और कुछ भी, कोई भी एक sheen आपको इसमें import कर लेना, जैसे आपको यह जो यह video, यह एक, मैंने stall का photograph ले लिया, अब इस stall पूरे अच्छा लग गया, आपको same to same stall बनाना है, तो यहाँ आप import करके same to same stall बना सकते हो, आपको पूरा stall नहीं बनाना है, आप चाते हो कि इसमें से table और chair आपको आपको पूरे scene को एक real light मिलेगा, एक environment का real light मिलेगा, HDR इसमें import करने से, तो यह चीज़े होती है, यहाँ से add वगरा करके आप effect वगरा ला सकते हो, fire effect, blog, fog, यह सब चीज़ generate कर सकते हो, इसी तरह यहाँ पर भी अलग से effect होता है, यह सब चीज़े, hair and fur, blur, किसी scene को कुछ blur करना है, तो काफी सारी, काफी सारी use है, इनके environment and effect के, तो यह चीज, rendering में यह चीज़े use होती है, view image use होता है, तो आगे में बताते है, customize, customize में आपको unit setup है, आपने लास्टाइम बताया भी था, कि इसके तरूब, जैसे यह meter है, तो कुछ भी, किसी भी चीज़ को meter, अभी में, अगर में meter में रखता हो, तो fit में कैसे convert करना है, यहाँ से fit में, inches में, यह चीज़े में convert कर सकता हूँ, यहाँ से meter है, तो यह mm में कैसे change कर सकता हूँ, तो यह चीज़े, अभी में decimal fit में रखता हूँ, यहाँ से size बगरा change कर सकते हैं, इसी तरह यहाँ customize हो गया, max script है, यहाँ से script बगरा कि कभी, अगर script के काम करना है, script के उपर, तो काम कर सकते ह यह चीज़े हैं, यह सारी help की tools हैं, यह सारी tools हैं, जो basic उपर किया, link बगरा, यहाँ से all है, यह एक खास tool है, यहाँ से all में अगर आप geometry सिर्फ select कर देते हो, तो आपकी सिर्फ geometry ही select होगी, अगर आपका इस scene के अंदर, जैसे अभी में, और कुछ है भी नहीं, तो geometry के अला यहाँ ungroup और group का group कर दिया था, अभी इसके अंदर हमने जैसे यहाँ पे एक light है, यह आप देख सकते हैं, मैंने last time बताया था, geometry, shapes and इसके बगल में यहाँ light आता है, अगर scene में lighting करने के लिए, तो अभी जैसे photometric है, standard lighting काफी use होता है, तो मैंने एक omni light ले लिया, जैसे ही om अगर मैं चाता हूँ कि light है, तो light दीखे, बट viewport पे पूरे में light दीखे, जो की basically दीख रहा था, तो हमें control L करना होता है, तो light के होते हुए भी हमारा पूरा object दीखता है, control L प्रेस करने से, तो यह हमारा omni light हो गया, omni light के अलावा, तो अभी जैसे मैं light भी कर दिया, यहा आपको हमें बताना है कि यह काम क्या करता है, तो इसके लिए मैंने camera भी यहाँ पर, एक camera लगा दिया, अब आप यहां से देख सकते हैं कि all, geometry, shape, light, cameras, help, यह चीज़े हैं, अब जैसे all है, तो आप अगर इस पे ऐसे click करते हो, तो सारी चीज़े select हो गया, बट आपको geometry select करना, अब इस पे आप पूरे पर click करो, जो geometry वाली चीज़े हैं, वो select हो गया, बट light और camera select नहीं हुआ, इसी तरह आपको light, यहाँ पे हमने light कर दिया, तो यहाँ पे सिर्फ light select होगा, बाकी की चीज़ें, जैसे camera हो गई, या और भी कुछ भी other चीज़ें मैं इस पे scene मे अगर रखो, तो वो चीज़े select नहीं होगी, और सिर्फ light ही select होगा, तो यह इसका एक खास importance है, इसी तरह camera है, camera और select करने पे, सिर्फ camera select होड़ा है, बाकी चीज़े select नहीं हो रही, तो इसी तरह यह बाकी सारी चीज़े bone है, तो यह जैसे animators होते हैं, rigor होते हैं, तो rigor को अगर है, या कोई भी character उसमें, उसके अंदर rigors जो होते हैं, वो bones लगाते है, तो bones, अब rigor को bone, और सिर्फ bone select करना है, बाकी उसके mace वगरा, here, यह सर्फ select नहीं होना चाहिए, तो rigors जो होता है, वो सिर्फ bone पे click करता है, तो उससे, और ऐसे ही drag and drop करता है, तो उसके सारे bones select होता है, यह सिंगल किसी एक चीज को select करने के लिए, यहाँ पी टूल दिया गया, अब इसी तरह आगे जाते हैं, आगे यह यह भी इसी काम का है, select करने के purpose से यह है, यहाँ पे आपके, जैसे, यह, यह, मेनुली भी यहाँ से आप click करके select from scene कर सकते हैं, और direct edge place करने पे भी यह आपका open होकर आजाता है, जिसमें आप अभी camera देख रहा है, हमने camera select कर रखा था, यहाँ camera कर रखा है, इसे यह camera दिख रहा है, इसे बंद कर देते हैं, यहाँ से हम इसको all कर देते हैं, all करने के बाद edge press करते हैं, camera है, अभी यह से यह geometry का off है, यह चीजे में light है, तो अ select from scene, यहाँ से भी है, यह press करके आता है, and यह move, rotate and scale मैं आपको बता चुका हूँ, हाँ, यह क्या है, यह अभी आप select में किसी object को, single object को, जैसे select कर रहा था, जैसे इस box को कर रहा हूँ, square को कर रहा हूँ, तो अब जैसे यह tea pot है, tea pot को मैंने इसे select किया, तो यह आप देख रहे हैं, square shape में ऐसे select होड़ा, अभी मैं यहाँ से इसको यह round कर दूँ, तो यह round बन कर आएगा, selection, selection लेने के लिए round shape में आएगा, यह third वाला क्या है, आप देखो, आप खुछ से देखो, यह ऐसे लाख, इस point पे, जैसे ही मैं कतम कर रहा, अब मैं यहा तो इनका use होता नहीं, इनमें से किसी का use नहीं होता है, जो भी designers होते हैं, वो सरफ first option, जो यह square में है, इसी को use करते हैं, और इसके through, इसी के साथ friendly हो रखके होते हैं, तो आप भी ऐसे drag करें, और किसी भी अपने object को select करें, तो यह चीज़े अभी आपको उमने बता दिया, अब यह क्या है, यह है, व्यू, scene, world, यह हमारा according to जैसे भी अभी यहाँ पे अभी, डिफॉल्ट में यह view होता है हमेशा, यह access के लिए होता है, यह pivot देख रहे हैं आप, यह pivot, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, जो मेरा भी key जा रहा है, यह pivot है, यह इसका access है, अब यह देख रहे हैं, यह pivot है, अब यह center pivot, यह box के center में pivot चला गया हमारा, यह अभी center pivot है, तो इस pivot को का angle क्या हो, किस access में, यह view में काम करें, scene के according काम करें, जब आपका, यह future में जब काम करेंगे, जब हम आपको models बना कर दिखाएंगे, कोई scene, तो उसमें वहाँ पे आपको यह ज़्यादा better धंक से clear में कर पाऊंगा, कि यह होता क्या है, अभी यह, जैसे यह, इसे में simply x में ले जाना है, तो ठीक है, बट, x access में ले जाना है, तो ठीक है, पिर तो कोई डिकत नहीं है, बट, जहाँ पे, जैसे ही, इसे में किसी goal surface पे roundish shape में ले जाना हो, अलग अलग, तो वहाँ पे local का use होता है, ज़्यादा तर जैसे मैं use करता हूँ, तो view पे, और मुझे local, जो इसका यह local access है, यह local access मुझे काफी काम आता है, तो यह चीज़ें है, इसमें, यह future में जैसे ही काम, मैं और आग यह भी pivot को लेकर काम आता है, इसे first option ही, आप click करके रखे, center में रखेंगे, तो center से वो clear, वो करेगा select, तो इसको default ही रहने दे है, यह snapping के काम आता है, जैसे अभी इसको मुझे इस जगह से snap करना है, इसको मुझे यहाँ snapping करने के लिए, जैसे किसी भी pivot को snapping के काम आता है, snapping में यह मैं default, अब किस face को लेके करना है, pivot को लेके करना है, किस को लेके आपको snapping करना है, grid and snap setting, तो यह चीज़े इसमें होती है, बाकी मेली यही हुज होता है, इसका बाकी क्या options, इसमें आपको 45 का मैंने बता दिया था, angle हो कर रहा है, आपको किस angle पे rotate करना है, तो आप angle 45 22.5, 90 degree यह चीज़ कर सकते हो, 90 degree के angle पे rotate करना है, तो चलो 90 degree कर दिया, तो यहां से आप angle अपना change कर सकते हो, यह मैंने last time बटा दिया था, कि size, जैसे आपका grid का size है, 1 feet, 1, मैंने प्रेस किया, तो 1 feet by 1 feet का यह grid हो गया, भी काफी चोटा grid था, तो इस तरह से इसका भी मैंने बता दिया था, यह चीज़े होती है, अब मैं यह दोनों बंद कर देता हूँ, separate snap tool, यह भी वही काम करता है, single single separate snap करने के काम आता है, separate snap tool हो गया, इस जोगे काफी काम use है, और लर्स को, तो यह चीज़े है, manager layer, अब यहां से आप layer में, आपके designs में, जो भी आप layer wise अगर का करना चाहते हो, तो यहां आप अपने, आपके सारे layer होते है, layering के थुरू आप काम कर सकते हो, जिनकी जरूरत पढ़ती ही नहीं है, वैसे, बाकि आप अब करना चाहो, आपके मर्जी हो, तो आप layer में अपना काम कर सकते हो, Garified Modeling Tool है, इन चीजों की यूज कम है, आगे designers जो mod rigor वगरा यूज करते होंगे, animators का काम होता होगा, इनका यूज बहुत कम होता है, इसका, हाँ, इनका तो उतना यूज नहीं है, इन चीजों का layer के बाद ये इनका, बड़ ये है material editor, ये बहुत ही important चीज है, modelers के लिए, अब जैसे ये चीजें मैंने बना लिया, इतनी सारी, अभी मैं ये camera हटा देता हूँ, और light हटा देता हूँ, इसको आगे हम अच्छे से clear करेंगे, अब जैसे ये ये इतनी चीजें मैंने बना लिया, ये जो आप देख रहे हैं, material editor, ये काफी important होता है, इसके अंदर, इसके through हम कुछ भी color करना हो, setting का काम color करना हो, अब मुझे इसको steel का texture देना है, जब की render होने के बाद, ये steel का box, ये steel का दीके, तो मैं इस पे color डालूँगा, अभी ये color है, इसको मैं steel के लिए थोड़ा सा, ये gray spec लाऊँगा, उस पिक के बाद, इसको reflect value को मैं ज् ज्यादा करूँगा, और उसके बाद मुझे कैसा है, glossy रखना है, या pure steel जैसा दिखाना है, तो उसके according में इसकी values चेंज करूँगा, reflection का, 0.88, 0.8 रखो, जिस तरह का effect मुझे दिखाना है, तो ये चीज़े चेंज करना होता है, subdivision है, इसको बढ़ाने से, अगर scene में 29 वग इसको default ही रहने दे, जरूरत परने पर ही subdivision का यूच करें, तो ये चीज़े होती है, अभी यहाँ से, अभी मुझे सिर्फ इसको red color का box दिखाना है, तो यहाँ से मैंने red color डाल दिया, इसमें थोड़ा बहुत glossiness वगएरा डाल दूँ, थोड़ा glossiness डाल दूँ, तो इस तरह से ये चीज़े, shading के काम आती है, इसमें map होता है, इसके अंदर आप diffuse में जाकर, आप texture, आप कुछ भी texture बना रहे हो, कुछ, इसके अंदर rusty type का, इस jar को मुझे, जो ये टी pot है, इसे मुझे rusty type का दिखाना है, इस पर गंदे लगे हुए है, तो इस तरह का, या चाय का dot, कुछ वो dots दिखाना है, कुछ भी rusty type का दिखाना है, या कुछ भी texture लगाना है, यहां दिखाना है, किसी company का है, जिस company का है, उसका logo दिखाना है, तो इसका texture through, जो कि Photoshop में हम इसका, यहां से, Photoshop में, हम इसके उपर paint करते हैं, paint करने का एक तरीका होता है, ऐसे ही इस के लिए हम मोडिफायर लिष्ट में जाते हैं मोडिफायर लिष्ट के अंदर आपको यूबी डब्लू अंड्रैप अंड्रैपिंग यूबी डब्लू होता है और यूबी डब्लू मैप होता है अंड्रैपिंग यूबी डब्लू में जाना होता है और यहां से इसका अंड्र अन्रैप तयार करना होता है जो कि मैं आगे बताऊंगा नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में कि कैसे अन्रैपिंग कैसे करते हैं इसका कैसे अन्रैप खोलते हैं फिर उसको फोटो सॉप में ले जाके अन्रैप को फिर उसको उपर कैसे पेंट करते हैं इस पर import करते हैं तो फिर वैसा texture दिखता है फिलाल मैं अभी इस वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे color वगएरा change कर सकते है color change कर सकते है texture change कर सकते है अभी जैसे मुझे इसके उपर bricks का texture डालना है तो मैं कैसे bricks का texture डाल सकता हूँ यहाँ पर जाना है तो अब ही हमारे सीन में तो हम इसमें ब्रिक्स का कैसे यूज टेक्चर यूज कर सकते हैं यहाँ पर यह हमारा ब्रिक्स का टेक्चर हमने यूज कर लिया यह हम टेक्चर को छोटा भी कर सकते हैं बड़ा कर सकते हैं वो मटईजी भी ऻियंट करता है तो यह डिफूज के अंदर यहाँ जाना है जो भी टेक्चर आपको जहाँ से टेक्चर आप इंपॉर्ट करना है इंपॉर्ट किजिएगा इसके अंदर और इसके ओपर आपका शो कर देगा यह बटन हमारा इसको शो करने के लिए चरूर अन कर देना है तो इसके ओपर जो भी आप ब्रेक्स का टेक्चर इसी तरह कुछ भी टेक्चर पेंट करके डालना है तो इसके ओपर टेक्चर डाल सकते हैं यहां उसके उपर blue color डालना है तो यहां blue color आपने डाल दिया इस पे जाकर आप blue color डाल सकते हैं यहां से setting कर सकते हैं जो भी आपका reflection वगएरा glossiness वगएरा आप बढ़ा सकते हैं कम कर सकते हैं तो यह चीजे होती है यह आपकी काफी काफी ज़्यादा यूज होती है टेक्शरिंग के पार्ट में यह material editor setting के लिए काफी ज़्यादा यूज होता है यह हमारा हो गया material editor इसके बाद आता है हमारा यहां पे यह setting setting render setup जब हम finally हम कुछ भी तयार कर लेते हैं सीन तयार कर लेते हैं तो हम यहां पे render setup के अंदर जाते हैं render setup में यह हमारा अभी हमारा render setup में जो आज की date में आप जानते होंगे कि वीरे बहुत जादा यूज हो रहा है हर जगा max में वीरे यूज होता है चाहे आप stall designing में चले जाए event industry में चले जाए चाहां stage वगरा बनते हैं चाहे आप किसी architecture field में चले जाए बड़े-बड़े malls का model बनता है shopping complex का, show rooms का retail sector का interior exterior हर जगा architecture field में हर जगा वीरे में render निकालते हैं क्योंकि वीरे का rendering quality होता है वो तो realistic होता है तो इसके लिए हमेशा वीरे में render निकालते है जो कि मैंने भी अपने इसमें set कर रखा है वीरे का setting on कर रखा है वैसे मैं आपको बता दूँ इसमें 3-4 तरह की settings होती है यहाँ पे आप जाएंगे assign render में मैंने already वीरे को assign कर रखा है कि मैं हमेशा जो कि default है कि हमेशा यह setting लेता है वीरे का यहाँ पे वीरे ही सोग करता है मैंने इसे default कर रखा है आप इसे आप चाहें कि यहाँ पे आपको scan line render होता है इस पे आप क्लिक करेंगे तो यह आपका scan line render दिखा देगा कि scan line render में कैसे setting करना है मैं अभी आपको वीरे का वीरे बताता हूं जो कि अभी मार्केट में यूज भी होड़ा है हर कोई वीरे में render निकालता है अभी इन चीजों scan line या scan line हो गया scan line हो गया scan line starting में चलता था फिर मेंटर रे आया आज के रेट में वीरे चल रहा उसके बाद यहां पर हमें hd में निकालना है तो यहां से 90 20 by 1080 या इसका half hd यहां पर फूल hd हो गया यह half hd हो गया अभी फूल hd में रखता हूं यह चीजे हैं जो कि आप यहां से hd quality अपना on कर सकते हो यहां वीरे पर जाओगे वीरे में यहां आपका scene होता है वीरे environment यहां पर इसे आप on कर देते हो यहां color है blueish light blueish इसे आप ज्यादा white कर दो या थोड़ा light blueish वो कम करके रखो one करो इसे आपका फिर आपका lighting यह setting यह वीरे की setting है यहां buffer इसको नहीं चेहते है यहां max depth है इसको हमेशा 4-5 ऐसे करके रखते है इसके तूँ अभी जैसे किसी scene में एक render निकाल ले है जो कि जिसमें की glass के भी पीछे कुछ object दिख रहा है तो इसमें हम इसे जतना ज़्यादा हम बढ़ा कर रखेंगे उतना clear वो चीज़ दिखता है glass के आप जो light लगाओगे उसकी ही lighting वो scene में दिखे यहां पे आप DMC adaptive depth subdivision भी रख सकते हो आपकी DMC मर्जी हो तो आप DMC रख सकते हो यह एरिया है इसको catamal room रख सकते हैं Mitchell Netrably भी रख सकते हैं catamal room रख सकते हैं catamal room रख सकते हैं यहां पे आप इसे on कर दो GI को Ambient Occlusion अगर यूज करना है तो आप रखो नहीं यूज करना है मैं अपने setting में Ambient Occlusion को नहीं यूज करता हूं तो आप मत रखो यह चीज़े है branding quality कैसी रखनी है high रखनी है medium रखनी है medium रखनी है medium करो अब तो यह default की कुछ settings होती है वीरे की जिसे आप चे change करना आता है minimum sample को 8 ही रहने दो 16 या 32 भी आप कर सकते हो अब कैसी quality चाहिए उसके उपर depend करता है तो यह rendering setting होती है यह setting कर लिया जाता है यहां पे आप क्लिक करते हो तो render चालो हो जाता है यह last वाला बटन यह होता है इससे आप क्लिक करते हो तो यहां render शुरू हो जाता है अभी हमें render करना नहीं है कुछ खास हमने बनाया नहीं है इसमें lighting भी नहीं है तो अभी हम rendering नहीं कर रहे है अभी ऐसा render आता है स्प्लाइन वता दिया था यह light है light के अंदर आपको यह standard अभी जैसे Omni हो गया target target spot हो गया target spot जैसे इसके उपर मुझे यहां से light focus करना है target spot हो जाता है Omni light हो गया free spot है free spot direct है sky light है तो यह चीज़े है free spot में यह आप कही भी ऐसे light को target spot में क्या होता है target spot में और free spot में यह फर्क होता है target spot में एक target मिलता है जीसको आप move करके कहीं भी आप उसे move कर जकते हो बद me इसा नहीं होता है तो यह चीज़े रख होती है Omni light सीन में रख देते हो तो यह आपको हर जगर light देता है पूरे scene में दिखेगा अब यह से यह है ओमनी लाइट यूज करने पर आप हर तरफ इसका लाइट दिखता है अभी मैंने यहां ओमनी लाइट रखा यह पूरे सीन में जैसा लाइट कर देता है अगर इसी के जगह पर ओमनी लाइट के जगह पर मैं आपको दिखाता हूं टालगेट स्प एक और डाप का देता तो यह झालग अलग हर लाइट के यहां पर लाइट के प्रोपोस आपको पता चलेगा जैसे इसके फार नियर एंड फार को कितना यूज करना है ये सब चीजे होती है लाइटिंग में ये हम नेक्स्ट उसमें क्लियर करेंगे उसके बाद ये कैमरा आता है कैमरा के लिए अब डिफॉल्ट पी यहां से टार्गेट कैमरा ऐसे लगा सकते हैं और सी प्रेस करते हैं यहां कैमरा वन दिखा देगा अभी मैं इसे डिलीट कर देता हूँ अदो दूसरा तरीका है आपको सीन जो भी सीन है पहले तो आप प्रोस्पेक्टिव यहां प्रोस् आप ही default अग मैं दूसरे view में आपको टॉप में जाकर दिखा हूँ तो यह camera लग चुका है तो इस scene पे यह camera 1 दिखा रहा है यह camera automatic camera लग चुका है Ctrl C प्रेस करते हैं तो जदा तरो लोग Ctrl C प्रेस करके इसी तरह से camera लगाते हैं अपने scene में ताकि उसे बाबार चेंज ना करना पड़े एक बाड डिफॉल्ट प्रोस्पेक्टी में अपना scene को प्रॉपर तरीके सेट करके और उसके बाद Ctrl C प्रेस करके camera लगा देते हैं यह camera का setting हो गया यहां से आपको helpers हैं इसके अंदर आपको जैसे tape है यह tape के तो कोई भी size किसी भी चीज़ का size माप सकते हो अब मैंने एक यह teapot बनाया टीपोट का मुझे मेरा height कितना है width कितना है तो यह inch ही जो को मापना होता है तो उसके लिए आप यह tape को यूज कर सकते हो यहां से ऐसे मैंने tape को यूज किया यहां drag किया अब यह मेरा tape properties में जाएंगे तो यह बता देगा कि यहां कितना है अभी मैं जैसे इसे 2 inch दूँ एक inch मैंने tape किया नहीं उससे भी छोटा दिखा रहा है यह तो भी बहुत छोटा है यह मतलत हाफ इंच ले लेता हूं मैं तो कि मैंने size में तो बनाई भी छे half inch का दिखा रही है कि half inch है तो इस तरह से यह इसका size बगरण आपने का काम आता है तो अभी जैसे मैं अभी एक feet का करूं यह अभी एक feet है एक feet इसका यहां जा रहा है जैसे ही मैंने 1 feet type किया इसको आप दीख सब्गते हो मेरा जो जो इसका grid है वो एक feet पाई एक feet का आपने starting में यूज किया था तो देखो यहां तक किसी भी सीन का में कुछ भी साइज नापना ह किसका कितना साइज है तो इसके लिए टेप हूता है और भी चीज़ें हे हैं पॉइंट है ग्रीड है तो यह इन चीज़ों का वही है मैंने बताया था कि यह बहुत अरी चीज़ें रिगर को एनिमेटर्स को यूज होता है जिनका यूज हमें नहीं होता है तो इस तरह से यह चीजे हैं यह चीजे भी हमारी यूज की नहीं होती है यहां से यह पीवट सेट करने का बात होता है अभी जैसे इसका पीवट अभी है यहां पॉटम में नीचे की तरह पा रहा है ह हमें यह center pivot करना है तो यहां pivot पे effect, pivot only पे click करके and center to object, जैसा ही center to object तो object के एक तम center में चला जाएगा, align to object, align to world, इस तरह से बहुत सारी reset, reset करते हैं, यह नीचे चला जाएगा, तो इस तरह से हम अपने pivot को, यहां से default, manually भी मैं pivot को पकरके मैं यहां रख सकता हूँ, अब मैं मा पाइदा क्या होता है, pivot अब यहां मैंने set कर दिया, तो अब मैं rotate करूँगा, by chance अपने scene में, तो यह इस axis से rotate होगा, अभी by chance मैंने pivot को यहां set नहीं किया होता है, तो यह default ऐसे rotate होता, इन चीजों में काम आता है, pivot को हमेंसा, pivot भी काफी जादा use होता है, pivot set करना, प्रॉब लगाया, camera डाला, तो अभी इसमें मुझे, यह display का tool है, जो last second last जो है, यह top पे, यह इसमें अभी मुझे मैं चाहता हूँ कि मेरा light जो हाइड हो जाए, यहां scene में light ना दिके, अब मैं बहुत बड़ा scene, कोई बहुत बड़ा interior, exterior बना हुए, एक mall का बहुत बड़ा सा scene में में बना रखा है, तो उसमें मैं जितने भी मेरे lights है, वो मैं चाहता हूँ, अब मुझे काम करने में, edit करने में, जो देखका थोड़ा होता है, तो होता है कि light to hide कर दो, तो यहां से मैं direct light को hide कर सकता हूँ, यहां click करने करके camera hide कर सकता हूँ, तो यह helpers, जो इसमें बहुत सा अब ही hide करने की यह काम आती है, यह IK, यह box, IK chain, यह सब रिगर्स वगएर का यूज का होता है, तो हमें भी यह यूज करना होता है, तक ही हमें काम करने में, यहां मेजर्मेंट में, यहां से भी हमेजर्मेंट का size निका सकते हूँ, यह चीज़ है, आज मैंने आपको अभ greed है, इसको scale करके थोड़ा सा, बड़ा किया, और यह कुछ मैं render करके बताता हूँ, आपके tools काफी हद तक clear हो चुके होंगे, जैसा कि मुझे मैं मानता हूँ कि आपके काफी सारे tools clear हो चुके हैंगे, prospective का shortcut P होता है, P press करते ही है, prospective में automatically चले जाते हो, and अभी मुझे इसमें black का रहा है, क्योंकि light है, मुझे light और यह सब चीज़े हटानी है, तब यह अहां से light delete करता हूँ, इस camera को भी delete कर देता हूँ, अब यह मेरा scene, यह है, यह है, यह हमारा basic tutorials, basic जो इसके tools होते है, 3D Max के, इसका second video था यह, जिसमें आपके काफी सारी tools clear हो गई होंगे, अब next video से हम आपको चीज़ें बना के, modeling करके, lighting करके, चीज़े proper बना कर आपको दिखाएंगे, हर एक tutorial में, चीज़े proper बना कर, clear करके दिखाएंगे, कि उसमें, तो उसमें आपको और भी चादा चीज़े clear होंगी, कि कैसे काम किया जाएगा इसमें, यह आप कैसे काम कर सकत तो अभी एक टीपोट है, इस टीपोट में मैं सवारा setting करके आपको बदाता हूँ, इसको कैसे, और बीच बीच में आपको इसमें मैं छोटे-छोटे चीज़ें भी डालता रहूँगा, कैसे कुछ जैसे glow effect कैसे बनाना है, steel का effect कैसे बनाना है, wooden effect कैसे बनाना है, कुछ materials कै जो कि आपके काफी helpful होगा, तो यह आपको काफी help करेगा आपके काम में, तो आप इसे मेरे साइट, इसको चैनल को subscribe कर ले, like कर दे, subscribe करने, and bell button को दबा दे, ताकि आपको हमेशा जो भी मैं चोटे-मोटे videos डालू, तो वो आपको उसके पाउप्स मिलते रहें, तो यह ज्य इसको कुछ color देता हूँ, जैसे, यही red वाला, जो यह दे रखा हूँ, यह मैंने color दिया, एक simply, एक simple size के रेंडर निकालने के बताता हूँ, कि यह कैसा लगता है, render निकलने के बाद, 0.2 रखा, इसे थोड़ा glossy रखा, इसके नीचे एक मैंने, यहां से, लास्ट वाला, वीरे option से, वीरे plane निकाला, और यहां पे मैंने नीचे में वीरे plane डाल दिया, वीरे plane पे भी मैं से कुछ setter डाल देता हूँ, बताल стала का नजगू ट्रभ से, अजग वीरे घंश, वांधा कना रिएभाँ प्ट है, ङादकर आँ कि यह मैं अपना डिफॉर्ट एक सेटिंग बना के त्यार करके रखा हूँ हाँ अच्छी एंटर में निकालूंगा अब इस यह जैसे मैं बता रहा था है कि हम कैमरा कैसे लगा सकते हैं डिफॉर्ट यहां से मैं फ्रेम अपना शो शेफ फ्रेम आउन कर लेता हूं तक कि यह मैं कंट्रोल सी करके कैमरा लगा दिया इसे एक रेंडर निकाल को यह अभी फिलाल ऐसा कुछ रेंडर आ रहा है जो आप देख रहे हूं अभी इसमें मैं थोड़ा सा और लाइटिंग में इंप्रूव करता हूं अभी मैं यहां लाइट मिचाता हूं वीडे लाइट यहां से वीडे लाइट लेते हैं ऐसा कुछ इसके अंदर वीडे लाइट लगाते हैं वेल्यो बहुत जादा है भी 30 है इसको जोगस को वन करेंगे भी हम विजिवलिटी इन्विजिवल कर देना है एंट देन तो यह जैसे जैसे इसमें हम लाइटिंग करेंगे चीचें इंप्रूव होती जाएंगी कि जतना जाता आप किसी भी मॉडल पे किसी भी सीन पे जो भी आप 3D में बना रजे हैं इसके उपर जतना ज़्यादा आप मेहनत करोगी इतना जादा वो इंप्रूव होता चला जाता है तो इसी लाइट को कोपी करते हैं आप हैै इसाकुछ अब आप जो कि अबी मिन बैसिक करके बता रहा हूँ किसे आगे आगे वाले निक्स्ट वीडियोस में और अच्छे से क्लियर करूँगा कि बहुत सारी चीज़ें जो अब ही में आपको बतानी पा रहा हूं टाइम नेक्स्ट वीडियो में उन सब चीजों को क्लियर करूँगा तो यह इस तरह से हम इस सीन को और भी इंप्रूब करने का हो तो इंप्रूब कर सकते हैं लाइटिंग यह बेसिक सेटप करके ठीक बेसिक एक लाइट का सेटप वीडे लाइट सेटप सब्सक्राइब करना हो तो यह आपका वीडे के तुरूब ऐसा कुछ एक रेंडा निकाल सकते हैं आप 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 मैंसे यूबी रभू हटा देते हैं अभी इसकी जरूबत नहीं है अभी मैं में से स्मूथ यूच किया हूं इस पे मैंने बताया था मोडी फैर इसमें बहुत सारे मोडी फैर होते हैं इसी में से भी मैंने में से स्मूथ यूच किया ताकि में से स्मूथ के थूरू मैं इसको थूरा सा स्मूथ कर पाऊं अभी आप अगर रेंडर देखोगे तो यहां हार्ड लाइन्स आ रहे हैं यह हार्ड हार्ड लाइन्स आ रहे हैं कर दो अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यह स्मूथ ली काफियत तक स्मूथ हो गया तो अभी यह फिलहाल ऐसा है इसमें किया है कि हर तरफ हमने एक जैसा लाइट का मल्टिप्लायर में हमने लाइट का इंटिसिटी एक तरह का दिया इसमें एक तरफ से अगर मैं थोड़ा सा जाधा कर दूँ तो क्योंकि कभी भी सीन में हर तरफ से लाइट एक जैसा नहीं आता है कभी कहीं से ज्यादा light आता है कहीं से कम light आता है तो ऐसा कुछ होता है जितना ज्यादा आप काम करोगे अपने scene पे जितना ज्यादा चीजे edit करके देखोगे उतना ज्यादा वो निखर के आता है आपका beautiful होता जाएगा तो आज के लिए इतना ही के नीक्स्ट वीडियो में हम कुछ सीन व Kära करेंग debis मॉड्लिंग करना बताएंगे आपको कैसे मॉड्ल करना जैसे जो टीपोट है तो टीपॉaiments आप ये तो बना बना है इसमें है बात आप खुच से कैसे टीपोट बनाोगे है आप खुच से एक fridge का model हें तो fridge का model आप कैसे बनाऊगे और कुछबी कुछ भी गलास है बोटल है मक है sofa है कोई भी model आप कैसे बनाऊगे modeling करने का तरीका बताएंगे modeling separate separate अब ये आज के का tutorial और last tutorial दोड़ों tutorial में आपने आपके tools के लिए किये हैं अब चीजों को बना के बताएंगे आपको कैसे modeling वगधर करना है lighting कैसे करना है चीजों का setting कैसे करना है तो ये चीजे अब proper बना के चीजे clear होगी और continue videos देखने के लिए इसे subscribe कर ले like कर दे बेल बटन को दबा दे झाल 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 झाल